नमस्कार साथियों, मैं धीरज यादव आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। बात करेंगे यहाँ पे हम लोग Question Session program की। तो Question Session अगर प्रोग्राम की बात करें तो क्या कुछ खास रहने वाला है इस प्रोग्राम में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि हम तो तैयार हैं, कि आप हमारे साथ तैयार हैं। यानी कि जब हम बात कर रहे थे पर्टिकुलर कोर्स रिलेटेड लेक्चर्स की, तो वहां पे हम लोग टॉपिक्स को डिटेल में कवर अप करते आ रहे थे। और अगर हम बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस में, तो मैंने आपको बार बार बताया कि सिलेक्शन कहाँ रुकता है। सिलेक्शन की अगर हम बात करें तो प्रैक्टिस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है और प्रैक्टिस के लिए आपको प्रैक्टिस शीट भी प्रोवाइड कराए जा रहे थे। साथ ही साथ मैं आपको बोल रहा था कि अवेलेबल रिसोर्सेज से आप क्या करेंगे, मॉक्स भी अटेम्प्ट करेंगे और अभी आपके पास वेबसाइट पे मॉक्स भी अवेलेबल है। साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप भी यहाँ पे क्रिएट किया जा चुका था, जिसमें आप अपने डाउट्स ऑलरेडी अभी तक हमारे साथ में जुड़े हुए हैं। आप हमसे अपने डाउट्स को डिस्कस करते हैं, चाहे वो लेक्चर से रिलेटेड हो, प्रैक्टिस शीट से रिलेटेड हो या अदर रिसोर्सेज से, जहां से भी आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। तो इसी कड़ी में एक और इनिशिएटिव हमारी तरफ से आप सभी विद्यार्थियों के लिए लिया गया है, जिसमें हम लोग Question Session program की बात करेंगे। यानी कि यहाँ पे हम लोग टॉपिक्स को कॉन्सेप्ट वाइज नहीं डील करेंगे, यहाँ पे हम लोग सीधे सीधे क्या करेंगे, प्रश्नों की चर्चा करेंगे। और आप सभी छात्र जो ऑलरेडी कॉन्सेप्ट्स के साथ में लेक्चर्स को कहीं ना कहीं देख चुके हैं, कहीं ना कहीं अपनी तैयारी कर चुके हैं, तो अगर हम बात करें उनके लिए ये सेशन काफ़ी खास रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पे क्या करेंगे, आप क्वेश्चंस के साथ में डायरेक्ट डील करेंगे। डायरेक्ट आप क्या करेंगे, क्वेश्चंस के साथ में प्रैक्टिस करेंगे, जिससे कहीं ना कहीं अगर हम बात करें जो छूट रहा है आपका, जो पोर्शन आपका छूट जा रहा है, जिसमें कहीं ना कहीं अगर आप तैयारी कर रहे हैं, आपसे क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं, तो किस तरीके से हमें अप्रोच करना चाहिए। साथ ही साथ जब हम विकल्प की बात करेंगे, एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट की बात करेंगे, तो हमें प्रश्नों को किस तरीके से अप्रोच करना है, हर एक मुद्दे पे हम लोग यहाँ पे डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आपको सफिशियंट नंबर ऑफ क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, बशर्ते आपको क्या करना है, सेशन में हमारे साथ में जुड़ना है और हमारे साथ साथ क्वेश्चंस को बनाते हुए चलना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि आज हम लोग यहाँ पे काउंटिंग ऑफ फिगर से रिलेटेड अलग अलग एग्जामों में पूछे गए प्रश्नों के ऊपर चर्चा करेंगे। तो अगर हम बात करें आज के सेशन के पहले प्रश्न की, आज के सेशन के पहले प्रश्न की अगर मैं बात करूं तो आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। SSC chsl 2020 के एग्जाम में पूछा गया था प्रश्न की अगर मैं बात करूं तो नंबर ऑफ यहाँ पे आप रेक्टेंगल से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। ठीक है, नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स की अगर हम बात करें तो हमें पता है करना क्या होता है, simply 1 2 number of rows and number of columns की बात करें तो 1 2 3 4, सबको जोड़ दिए तो कितना मिल गया 10, यहाँ पे सबको जोड़ दिए तो कितना मिल गया 3, इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दिया यानी कि 3 × 10 की अगर हम बात करें तो आंसर कितना मिल जाएगा 30। यानी कि विद इन सेकंड चुटकियों में आप क्वेश्चन का आंसर कर सकते थे। तो अगर आपने इन कॉन्सेप्ट्स को अभी तक नहीं पढ़ा हुआ है, नहीं देखा हुआ है, तो SSC chsl की प्लेलिस्ट में जाकर के आप reasoning के सारे के सारे लेक्चर बिल्कुल डिटेल में देख सकते हैं। चलिए मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न में। यहाँ अगर मैं बात करूं नंबर ऑफ ट्रायंगल्स की, तो सीधे सीधे मैंने बताया कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स यहाँ पे आपको 10 देखने को मिलेंगे। इस आकृति की अगर हम बात करें नंबर ऑफ लाइंस की, कितनी हम क्या करते हैं स्ट्रेट लाइन या सरल रेखाओं का इस्तेमाल करते हैं इस आकृति को बनाने के लिए, तो यहाँ पे नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइन जो आपके देखने को मिलेंगी वो कितनी मिलेंगी, 5। इस प्रकार से आप इस आकृति का निर्माण कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर दूं, यहाँ पे इस प्रकार से अगर इसको जोड़ दूं तो यहाँ पे जो आपको मिलेंगे नंबर ऑफ ट्रायंगल्स उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, तो उनकी संख्या 35 हो जाएगी। कैसे होगी उसको बाकायदे मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है। चलिए अभी फिलहाल बात कर लेते हैं यहाँ पे जो 10 ट्रायंगल बन रहे हैं वो कौन से बन रहे हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे 1 फिगर से बनने वाले ट्रायंगल्स की, और इसके बाद अगर हम बात करें तो हम बात करेंगे 3 फिगर से बनने वाले त्रिभुजों की संख्या की। तो 5 त्रिभुज तो ये मिल गए, और इसके बाद जब हम बात करते हैं 3 फिगर से बनने वाले ट्रायंगल्स की, तो आपको क्या करना था, प्रत्येक यहाँ पे कॉर्नर की अगर हम बात करें प्रत्येक बिंदु को पकड़ना था और इस प्रकार से आपको एक ट्रायंगल का निर्माण होता हुआ दिखाई देगा। तो 5 बिंदु इस प्रकार से आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं और 5 बिंदुओं से मिलकर के यहाँ पे 5 त्रिभुजों का आपको निर्माण होता हुआ दिखाई देगा, जो कि इस प्रकार से बन रहे हैं। क्लियर। अब इसको और थोड़ा सा मैं क्लैरिफाई कर देता हूं, जो छात्र हमारे साथ में नए जुड़े हैं उनके लिए मैं थोड़ा सा यहाँ पे और इसको क्लैरिफाई कर देता हूं। यानी कि जब हम बात करें 3 बिंदुओं की, 1 फिगर ट्रायंगल्स की जब हमने बात करी तो 3 फिगर से बनने वाले ट्रायंगल्स कौन कौन से हैं, हो सकता है यहाँ पे कलर के कारण आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है, तो मैं उसको लिख दे रहा हूँ कि कौन कौन से यहाँ पे 3 फिगर वाले ट्रायंगल बन रहे हैं। यानी कि हम बात करेंगे यहाँ पे सबसे पहले 4x और 2 की, 4x और 2 से मिलकर के एक ट्रायंगल बनेगा। फिर अगर मैं बात करूँ तो 5x और 3 से मिलकर के एक ट्रायंगल बनेगा। फिर अगर मैं बात करूं, ये हो गया आपका 4x और 2, ये हो गया आपका 5x और 3। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो 1x और 4, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो 5x और 2, और एट लास्ट अगर मैं बात करूं तो 4x और एट लास्ट में बात करूं 1x और 3, 1x और 3। तो इस प्रकार से देख पा रहे हैं आपकी यहाँ पे 5 आपके क्या बनेंगे। जब कभी भी अगर आपको ट्रायंगल में इस प्रकार के अगर फिगर्स में कंफ्यूजन हो तो क्या करना है, 1 figure triangle, 2 figure triangle, इस प्रकार से आपको वहां पे गिन लेना। हालांकि इन अगर हम बात करें प्रश्नों की तो इस प्रकार के बहुत सारे प्रश्नों की ऑलरेडी हम सेशन में ही प्रैक्टिस कर चुके हैं। फिलहाल यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, एग्जाम में पूछे गए केवल प्रश्नों की, कॉन्सेप्ट की ज्यादा चर्चा नहीं करेंगे। चलिए इस प्रश्न की अगर हम बात करें तो इस प्रश्न के लिए एग्जाम में हमारा क्या अप्रोच होना चाहिए था और इस प्रश्न का सही आंसर क्या है, ट्रायंगल्स कितने बन रहे हैं और बन रहे हैं तो कौन कौन से बन रहे हैं, हर एक पहलू पर हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में चर्चा करेंगे इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो मैंने आपको बताया कि जब हम कभी स्क्वायर, इस प्रकार के स्क्वायर की बात करते हैं और डायगोनल्स यहाँ पे आपस में टच हो रहे होते हैं तो ये जितने भागों में विभाजित होता है यहाँ पे हमें क्या मिलते हैं, उसके डबल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स मिलते हैं। कैसे मिलते हैं, क्यों मिलते हैं, कौन से वो त्रिभुज होंगे, इनके ऊपर मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। ठीक है, तो अब यहाँ पे करना कि हमें आकृति को अलग अलग भागों में बांटना है। यानी कि इस प्रकार से अगर मैं यहाँ से इसको बांट दूं तो इस एरिया से आपको नंबर ऑफ जो ट्रायंगल्स मिलेंगे वो कितने मिल जाएंगे, 4 भागों में ये बटा है डायगोनल्स के माध्यम से। तो यहाँ पे अगर हम बात करें 8 त्रिभुज आपको मिल जाएंगे यहाँ से। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं 8 त्रिभुज मिल जाएंगे आपको यहाँ से। क्लियर। इन दो एरिया से मिल गए हमें कितने त्रिभुज अभी तक, 8। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो यहां से मिल जाएंगे हमें कितने त्रिभुज, 3 त्रिभुज। और यहां से मिल जाएंगे हमें कितने त्रिभुज, 3 त्रिभुज। क्लियर। अभी तक हमने कौन कौन से त्रिभुज यहाँ पे निकाले हैं, यानी किन किन एरिया से त्रिभुज निकाले। इसके बाद हम क्या करेंगे, एरियाज को मर्ज करके देखेंगे। तो अगर बात करूं मैं अभी तक यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या की, तो सिंपली 8 इस वाले हिस्से से मिले, 8 इस वाले हिस्से से मिले, तो 8 + 8 इसको हम लिख सकते हैं, कितने हो जाएंगे 16। 3 इस वाले हिस्से से मिले कितने हो गए 19, और 3 इस वाले हिस्से से मिलेंगे तो कितने हो जाएंगे 22। क्लियर। हमने बताया है कि इस प्रकार से आपको करना क्या होता है, इस प्रकार के ट्रायंगल्स में जितने भागों में विभाजित है सबको ऐड कर दोगे तो नंबर ऑफ ट्रायंगल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो अभी तक अगर हम बात करें तो 22 नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हमें मिल चुके हैं, यानी कि एक ऑप्शन हम यहाँ पे एलिमिनेट कर चुके हैं। अब इसके अलावा जो त्रिभुज बन रहे हैं उनकी हम चर्चा करेंगे आकृतियों को मर्ज करने से। तो इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो देखिए एक त्रिभुज का निर्माण इस प्रकार से होता हुआ आपको दिखाई देगा। यहाँ पे ये एक त्रिभुज का निर्माण ये होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार एक त्रिभुज का निर्माण आपको ये होता हुआ दिखाई दे रहा है, जो अभी तक हमने नहीं गिने थे या जो गिनती में नहीं आए थे। तो यहाँ पे कितने और हो गए, 2 त्रिभुज और हो गए। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं तो एक त्रिभुज का निर्माण आपको यहाँ पे भी होता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि अभी तक के त्रिभुजों की गिनती में नहीं आया है। इसको भी अपने को क्या कर लेना है, +1 करके ऐड कर लेना है। ठीक है, इसको भी क्या करना है, +1 करके ऐड कर लेना है। आप आराम से इत्मीनान से वीडियो को 2 बार 3 बार रिवाइज करके देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन से त्रिभुजों की गणना हो चुकी है और कौन से त्रिभुजों की गणना नहीं हुई है। ठीक है, तो मैंने जैसे इसको 4 अलग, यहाँ पे 4 का डबल 8 किया, इसको अलग किया, फिर उसके बाद सेपरेट यहाँ से 3 लिए, सेपरेट यहाँ से 3 लिए, तो कितने हो गए थे 8 8 16 और 6 22। इसके बाद हमने क्या किया, ये वाले त्रिभुज की बात करी 23 और ये वाले त्रिभुज की बात करी 24 और एक इस त्रिभुज की बात करी कितने हो गए 25। क्लियर। अब देखिए 25 के बाद अगर मैं बात करूं तो इस एरिया से अगर मैं बात करूं तो यहां से 3 त्रिभुज हमें बनते हुए दिखाई देंगे जो कि अभी तक गिनती में नहीं आए। कौन कौन से, तो पहला तो आपका ये हो जाएगा और दूसरा इसी प्रकार से ये हो जाएगा, और अगर तीसरे की बात करें तो इन दोनों को मिलाकर के एक त्रिभुज का निर्माण होता हुआ दिखाई देगा। यानी कि अभी तक हमें यहाँ पे त्रिभुजों की जो संख्या मिली है वो कितनी मिल चुकी है, 28।
और हम सीधे सीधे आंसर मार्क कर सकते हैं यहाँ पे 38। तो एग्जाम के लिए अगर हम बात करें तो एग्जाम के लिए ये बेस्ट अप्रोच था। लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पे 38, तो बचे हुए जो ट्रायंगल्स हैं वो कौन कौन से बन रहे हैं उनके ऊपर हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं, जैसा कि उन ट्रायंगल्स के बारे में भी आपको जानने के लिए क्या होगी, जिज्ञासा होगी। तो चलिए अब देखिए, एक साइड से मैं गिनाऊंगा, एक साइड से जो ट्रायंगल बनेंगे वही आपको दूसरे साइड से बनते हुए दिखाई देंगे। जैसे एक त्रिभुज ये वाला जो अभी तक गणना में नहीं आया है, एक। इसी प्रकार से अगर मैं बात करूं तो एक त्रिभुज ये वाला कितने हो गए, दो। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं तो एक त्रिभुज ये वाला कितने हो गए, तीन। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं तो एक त्रिभुज ये वाला चार। और इसी प्रकार अगर मैं बात करूं तो एक त्रिभुज ये वाला पांच। तो पांच इधर से बन रहे हैं तो पांच ही त्रिभुज आपको उधर से ही बनते हुए दिखाई देंगे, यानी कि पांच का डबल कितना हो जाएगा, 10 हो जाएगा। और आंसर की अगर मैं बात करूं तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे 38, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो I hope कि आप में से बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पे करेक्ट आंसर निकाला होगा, जो बच्चे हमारे साथ में पहले से जुड़े रहे हैं। हमने यहाँ पे एग्जाम का डिस्कशन भी किया है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के, जब हमने सेट को डिस्कस किया था तो वहाँ पे हमने इस प्रकार के प्रश्नों को और इस क्वेश्चन को भी, साथ ही साथ इस क्वेश्चन को भी हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। क्लियर। चलिए मूव ऑन करते हैं यहाँ पे अगले प्रश्न की ओर। अगले प्रश्न की अगर मैं बात करूँ, फटाफट से आपको यह भी बताना है कमेंट में कमेंट करके कि आप में से कितने ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनके सभी के सभी प्रश्न जो यहाँ पे आपको पूछे गए हैं सभी के सभी प्रश्नों के उत्तर सही आए हैं, या किनके कितने, अगर हम बात करें आपके कितने प्रश्नों के उत्तर सही आए हैं और कितने प्रश्न आपके गलत हुए हैं, इसके बारे में भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर हम बात करें सबसे अमेजिंग या इंटरेस्टिंग बात आपको क्या जानने को मिली सेशन में, इसके बारे में भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर मैं बात करूँ इस दी गई आकृति की, तो अगेन देखो यहाँ पे मैंने कहा आकृतियों को आपको समझना है कि इनका निर्माण कैसे हो रहा है, और अगर आप उसको सेपरेट इमेजिन कर पा रहे हैं तो आप आसानी से त्रिभुजों की संख्या को गिन सकते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें त्रिभुजों या फिर कोई भी आकृति आपसे पूछी गई हो, तो अगर यहाँ पे मैं बात करूँ तो हमें पता है कि इस प्रकार की आकृति से हमें तीन त्रिभुजों का निर्माण होता हुआ दिखाई देगा। और इसी प्रकार की आकृति यहाँ पे एक और आपको देखने को मिल रही है जिसमें हमें पता है कि तीन त्रिभुज बनते हुए दिखाई देंगे। तो 3 और 3 6, तो यहाँ पे हमें ऑलरेडी त्रिभुज बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि इस आकृति की अगर हम बात करें जो कि इस प्रकार से बनती हुई हमें दिखाई दे रही है। क्लियर। तो 3 3 6 तो ऐसे हो गए। 6 के बाद यहाँ पे ये अतिरिक्त जो त्रिभुज हमें बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, 6 के बाद अतिरिक्त ये जो त्रिभुज हमें बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, तो 3 यहाँ से मिल जाएंगे, तो 6 3 कितने हो गए, 9। क्लियर। 9 त्रिभुज ये हो गए। अब 9 त्रिभुजों के अलावा अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एक त्रिभुज ये बन रहा है 10, एक त्रिभुज ये बन रहा है, कितने हो गए, 11। 11 त्रिभुज हो गए। 11 के बाद अगर मैं बात करूं तो एक त्रिभुज ये बन रहा है 12 और एक त्रिभुज ये बन रहा है, कितने हो गए, 13, यानी कि 13। अब एक त्रिभुज आपको ये बनता हुआ दिखाई दे रहा है और एक त्रिभुज आपको ये बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि त्रिभुजों की कुल संख्या की हम बात करें तो यहाँ पे 15 त्रिभुज बनेंगे। अब 15 त्रिभुज कौन कौन से बनेंगे फटाफट से देख लीजिए। बड़े वाले में कितने मिल जाएंगे 3, और इस वाले में कितने मिल जाएंगे 3, कितने हो गए 6। इस वाले में कितने मिल जाएंगे 3, कितने हो गए 9। ये हो गया 10, ये हो गया 11, ये हो गया 12, ये हो गया 13। 13 के बाद अगर हम बात करें तो एक त्रिभुज ये हो गया आपका 14 और इसी प्रकार से एक त्रिभुज ये हो गया आपका 15, जो इन दोनों आकृतियों को मर्ज करके बन रहा है। क्लियर। तो त्रिभुजों की कुल संख्या की बात करें तो यहाँ पे 15 त्रिभुज बन रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। इस आकृति की अगर मैं बात करूँ तो अगेन आपको यहाँ पे एक साइड के त्रिभुजों की संख्या गिन लेनी थी और बाकी जितना एक साइड बनेगा उतना ही आपको दूसरे साइड भी बनता हुआ दिखाई देगा। यानी कि इस प्रकार की आकृति की अगर हम बात करें तो ऐसे देख सकते थे आप यहाँ पे 3, या फिर अगर हम बात करें तो इसको इस प्रकार से भी आप 3 कंसीडर कर सकते थे। क्लियर। तो जिधर से आपकी इच्छा करे उधर से आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो 3 त्रिभुज हमें पता है कि इस आकृति से मिल जाएंगे। क्लियर। एक हो जाएगा आपका 1 फिगर, एक हो जाएगा 2 फिगर और एक दोनों को मिला करके। ठीक है, तो 3 त्रिभुज तो ये बनते हुए दिखाई देंगे। 3 के बाद अगर हम बात करें तो एक सिंगल हमें ये दिखाई देगा चौथा त्रिभुज, और एक इन दोनों को मिलाएंगे तो बन जाएगा एक और त्रिभुज, कितने हो गए 5। और एक त्रिभुज की अगर हम बात करें तो ये बनता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, कितने हो गए 6। एक साइड से हमें यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या कितनी बनती हुई दिखाई दे रही, तो एक साइड से यहाँ पे हमें त्रिभुजों की संख्या बनती हुई दिखाई दे रही 6 यानी कि 6। तो दूसरे साइड भी हमें 6 त्रिभुज बनते हुए दिखाई देंगे। कौन से बनेंगे तो देख लो फटाफट से, 3 यहाँ से बन जाएंगे, एक ये बन जाएगा आपका 4, एक बन जाएगा इन दोनों को मिलाकर के 5, और एक हम बात करें तो ये पूरा बड़ा वाला 6। इस प्रकार त्रिभुजों की कुल संख्या की अगर हम बात करें तो आंसर आ रहा है 12, यानी कि 12 यहाँ पे आपको किसी विकल्प में देखने को नहीं मिल रहा है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, नन ऑफ these. चलिए इस आकृति की अगर हम बात करें तो मैंने कहा आकृति का निर्माण किस प्रकार से हो रहा है, या अगर आपने जान लिया तो आप आसानी से यहाँ पे क्वेश्चन को बना पाएंगे। तो चलिए इस प्रकार की आकृति का हम देखते हैं कि निर्माण किस प्रकार से हो रहा है, इसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन क्या है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो त्रिभुजों की कुल संख्या कितनी बनती हुई दिखाई दे रही है। तो मैंने कहा इस प्रकार जब हम दो डायगोनल्स के माध्यम से इसको क्या करते हैं, जब दोनों आपके चारों कॉर्नर आपके यहाँ पे क्या हो रहे हो, टच हो रहे हो, ठीक है, तो जितने भागों में ये विभाजित होगा उतने ही यहाँ पे उसका डबल कर देंगे तो क्या बनते हुए नजर आएंगे हमें, ट्रायंगल्स बनते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो ये अभी 8 भागों में विभाजित हो चुका है और यहाँ पे त्रिभुजों की अगर मैं संख्या की बात करूं तो कितने हो गए, 16 त्रिभुज यहाँ पे हो गए। अब जब यहाँ पे 16 हो गए तो इसी प्रकार से अगर मैं इसको इस प्रकार से विभाजित करूं तो हमें पता है कि छोटे वाले हिस्से से, इसी प्रकार से अगर मैं इसे विभाजित करूं तो हमें पता है कि छोटे वाले हिस्से में भी कितने होंगे, 16 त्रिभुज होंगे। यानी कि यहाँ पे हम बात कर सकते हैं 16 + 16, अभी तक हमें 32 त्रिभुज यहाँ पे आसानी से बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। कैसे और किस प्रकार से ये मैंने आपको बताया। अब थोड़ा सा जो यहाँ पे मॉडिफिकेशन देखने को मिल रहा है आकृति में वो इस प्रकार से, जैसे ही मैंने लाइन खींची एक त्रिभुज बढ़ा, यहाँ पे लाइन खींची तो दो त्रिभुज बढ़ा, कितने हो गए +2। यहाँ पे मैंने लाइन खींची तो एक त्रिभुज बढ़ा, यहाँ पे मैंने लाइन खींची तो दो त्रिभुज बढ़ा, यानी कितने हो गए +2। इसी प्रकार से यहाँ पे भी आपको दो त्रिभुज बढ़ता हुआ दिखाई देगा +2, और इसी प्रकार से यहाँ पे भी आपको दो त्रिभुज बढ़ता हुआ दिखाई देगा यानी कि +2। तो आप इस प्रकार से देख सकते हैं 16 16 32 और 8 40 त्रिभुज यहाँ पे अभी तक हमें मिल चुके हैं। अब 40 के बाद अगर हम बात करें तो 40 के बाद देखो इस हिस्से को हम ऑलरेडी गिन चुके हैं, इस हिस्से में मत जाना, इस हिस्से को हम ऑलरेडी गिन चुके थे जब हमने क्या किया था, इसको 8 भागों में बांटा था सबसे बड़े वाले स्क्वायर को, तो इस हिस्से को गिन चुके थे। लेकिन एक हिस्सा ऐसा है जिसको अभी तक हमने यहाँ पे नहीं गिना, वो हिस्सा कौन सा है, तो आप देख सकते हैं ये वाला। जब हम 3:3 का पेयर लेंगे तो एक ट्रायंगल हमें ये बनता हुआ दिखाई देगा, और इसी प्रकार से अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक ट्रायंगल हमें इसके अपोजिट यानी कि ये बनता हुआ दिखाई देगा। क्लियर, दो त्रिभुज हमें यहाँ पे बनते हुए दिखाई देंगे। इसी प्रकार जब हम बात करें यहाँ से हम 3:3 का पेयर लेंगे तो यहाँ पे भी हमें दो त्रिभुजों का निर्माण होता हुआ दिखाई देगा, एक तो ये हो जाएगा और एक ये हो जाएगा। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं तो जब हम इस प्रकार से 3:3 का पेयर लेंगे तो यहाँ पे भी हमें दो त्रिभुजों का निर्माण होता हुआ दिखाई देगा, जो कि आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं, एक ये और एक ये। और एक और यहाँ पे 3:3 का पेयर आपका बचा है जहाँ पे आपको दो त्रिभुजों का निर्माण होता हुआ दिखाई देगा, तो इसको भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्लियर, एक त्रिभुज ये हो गया और एक त्रिभुज ये हो गया। इस प्रकार त्रिभुजों की जो कुल संख्या है वो कितनी हो जाएगी यहाँ पे, ऑप्शन नंबर सी यानी कि 48। तो आप बताइए कि आपका यहाँ पे कितने ट्रायंगल तक आप पहुंचे थे, किस ऑप्शन तक आप पहुंच गए थे, कितने क्लोज थे आप यहाँ पे करेक्ट आंसर के। चलिए बात करते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। इस प्रश्न को मैंने दो अलग अलग तरीके से ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, एक में इस लाइन के बिना और एक में इस लाइन के साथ। इसको सॉल्व करने के लिए अलग अलग अप्रोचेज भी हैं, तो दोनों ही अप्रोचेज की हम यहाँ पे फटाफट चर्चा कर लेते हैं। एक अप्रोच ये है कि आप इसको अलग कर लीजिए, इस भाग को और इस भाग को अलग कर लीजिए। तो मुझे जैसा कि मैं बार बार आपको बताता आ रहा हूँ कि यहाँ पे जितने भागों में ये विभाजित होगा number of triangles क्या होंगे उसके डबल बनते हुए दिखाई देंगे। तो इस हिस्से में यहाँ पे ये 4 भागों में विभाजित है, इस हिस्से में 4 भागों में विभाजित है, यानी कि 8 + 8, 8 त्रिभुज हमें मिल चुके हैं। 8 के अलावा अगर मैं बात करूँ तो 3 यहाँ से मिल जाएंगे, कितने हो जाएंगे, 16 के बाद 3 यहाँ से मिल गए, 3 त्रिभुज यहाँ से मिल जाएंगे, 3 त्रिभुज यहाँ से मिल जाएंगे और 3 ही त्रिभुज यहाँ से भी बनते हुए हमें दिखाई देंगे, जो अभी तक हमने कंसीडर नहीं किया था। चलो कलर मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ इनका, जिससे आपको समझने में आसानी हो। 3 इस हिस्से से, 3 इस हिस्से से, 3 इस वाले हिस्से से और 3 ही आपको इस हिस्से से बनते हुए दिखाई देंगे। यानी कि प्रत्येक हिस्से से 3 और 4 इस प्रकार के हिस्से यहाँ पे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो 8 8 16 और 16 के बाद अगर हम बात करें तो 12 और त्रिभुज यहाँ पे आपको बनते हुए दिखाई देंगे। अब आपको ध्यान क्या देना है कि जब हम इन आकृतियों को मर्ज करें तो इनसे किन त्रिभुजों का निर्माण होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो ध्यान दीजिए, ये येलो और ग्रीन वाले में अगर हम बात करें तो एक त्रिभुज आपका ये बन जाएगा, क्लियर, और एक त्रिभुज आपका ये बन जाएगा। तो कितने हो गए यहाँ पे अगर हम बात करें तो 28 के बाद दो त्रिभुज और मिल गए, यानी कि कितने हो गए यहाँ पे 30। अब 30 के अलावा अगर मैं बात करूं तो ध्यान दीजिएगा, चार त्रिभुज आपको इस प्रकार से बनते हुए दिखाई देंगे, ये वाले 1 2, ये हो जाएगा आपका 3 और ये हो जाएगा आपका 4। कितने हो गए 34, यानी कि 34। अब इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो अभी तक कौन से त्रिभुज बचे हैं जो कि गिनती में नहीं आए, तो ध्यान दीजिए, एक ये वाला 35 और एक ये वाला 36, यानी कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कितने बने 36। चलिए फटाफट से इसको हम एक्सप्लेन कर देते हैं एक बार और। तो हमें पता है कि 1 2 3 4, यानी कि यहाँ से मिल जाएंगे 8, 1 2 3 4 यहाँ से मिल जाएंगे 8, फिर 1 2 यहाँ से मिलेंगे 3, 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 यानी कि 28 त्रिभुज तो ये हो गया। 28 के बाद अगर मैं बात करूं तो एक ये मिला था हमें 29, एक ये मिला था हमें 30। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो चार त्रिभुज यहाँ से मिल रहे थे इस प्रकार से, एक ये हो जाएगा आपका 2 और इसी प्रकार से ये हो जाएगा आपका 3 और इसके ऊपर वाला हो जाएगा आपका 4। तो कितने हो गए थे 34 और 2 ये आपके बड़े वाले बन रहे थे, तो कितने हो जाएंगे आपके 36। बस आपको ज़रूरत है तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने की। और ये सारे के सारे क्वेश्चंस अगर हम बात करें इस प्रश्न की तो थोड़ा सा मॉडिफिकेशन की हम बात करें, बिना लाइन के पूछा गया और अगर हम बात करें तो लाइन के साथ भी पूछा गया, यानी कि मल्टीपल टाइम्स आपको ये क्वेश्चन देखने को मिला है। क्लियर। दूसरे अप्रोच की बात करें तो दूसरे तरीके से भी आप यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायंगल्स काउंट कर सकते थे। कैसे कर सकते थे? बस आपको फिगर को अलग अलग कंसीडर करना आना चाहिए। यहाँ पे अगर हम बात करें तो कितने भागों में विभाजित है, बार बार मैं आपको बताता हूँ, जितने भागों में विभाजित होगा नंबर ऑफ ट्रायंगल्स क्या हो जाएंगे, इसके डबल हो जाएंगे। 8 भागों में विभाजित है, नंबर ऑफ ट्रायंगल्स यहाँ से कितने मिल जाएंगे बताइए, यहाँ से नंबर ऑफ ट्रायंगल्स मिल जाएंगे हमें 16। 16 के बाद अगर मैं बात करूँ तो इस हिस्से की 3, इस हिस्से की कितने हो जाएंगे 3। उसी प्रकार अगर हम बात करें इस हिस्से से भी 3 और इस हिस्से से भी 3। तो 16 के बाद अगर हम बात करें तो प्लस 12 और त्रिभुज हमें मिल गए, कितने हो गए 28। अब इनको मर्ज करने से सीधा सीधा एक तो ये मिल जाएगा आपको और एक ये मिल जाएगा आपको, कितना हो गया। इसकी अगर हम बात करें तो 16 और 12 28 और 2 कितने हो गए 30। 30 के बाद अगर मैं बात करूं जो अलग से यहाँ पे आपको त्रिभुज बनते हुए दिखाई दे रहे हैं तो देखिए समझना आना चाहिए आपको कि दो आकृतियों को मिला करके तो एक ये मिलेगा, एक ये मिलेगा, कितने हो गए 32, एक ये मिलेगा 33, एक ये मिलेगा 34, और अगर हम बात करें दो ये बड़े वाले 35 और एक ये 36। क्लियर। तो कैसा भी आप अप्रोच को फॉलो करिए, बस इसको क्या करना है आपको सेपरेट सेपरेट कंसीडर करना आना चाहिए और उसके बाद में इन आकृतियों को मर्ज करने से, जिन आकृतियों को आपने सेपरेट सेपरेट भागों में बांटा है उनको मर्ज करने से किन अतिरिक्त त्रिभुजों का निर्माण हो रहा है, या स्क्वायर अगर हम बात करें रेक्टेंगल, जो भी आकृति आपसे पूछी गई कितने अतिरिक्त आकृतियों का निर्माण हो रहा है, ये आपको थोड़ा सा समझना आना चाहिए और जरूरत है तो केवल नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने की। चलिए मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पे। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो मैंने आपको रेक्टेंगल में बताया, यहाँ पे 1 और 2 की अगर हम बात करें तो यहाँ से 3 रेक्टेंगल्स का निर्माण होता हुआ दिखाई देगा। इसी प्रकार 3 रेक्टेंगल्स आपको यहाँ से बनते हुए दिखाई देंगे, तो 3 3 कितने हो गए 6। 6 के बाद अगर हम बात करें तो एक ये वाला आपको रेक्टेंगल बनता हुआ दिखाई देगा, कितने हो गए 7। फिर इन दोनों को मिलाएंगे तो एक रेक्टेंगल बनेगा, कितने हो गए 8। और एक पूरी की पूरी आकृति की अगर हम बात करें तो एक और रेक्टेंगल वहां पे जुड़ेगा, कितने हो गए 9। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे किसी भी रेक्टेंगल का निर्माण होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। तो जिन लोगों ने भी, जो अगर हम बात करें हमारे साथ में यहाँ पे स्टूडेंट जुड़े हुए हैं और उनको कहीं ना कहीं कठिनाई अगर हो रही है इस प्रकार के प्रश्नों को बनाने में आसानी से, तो आपके पास SSC की प्लेलिस्ट अवेलेबल है जहां पे डिटेल में डिस्कशन किया गया है counting of figures के ऊपर, जहां पे अगर हम बात करें तो बहुत सारे प्रश्न ऑलरेडी आपको सॉल्व कराए गए हैं जिससे आप कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे हमारे साथ में क्वेश्चन को आसानी से बना भी पाएंगे। चलिए बात करें अगर हम यहाँ पे अगली पूछी गई आकृति की, तो यहाँ पे भी कुछ नहीं करना, मैंने आपको बताया ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल आएगा तो 1 + 4 का कॉन्सेप्ट फॉलो करना है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो 1 + 2, 1 + 2, 1 + 2, तो जब हम ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट फॉलो करेंगे तो बन रहे हैं 3, तो कंसीडर कितने करते थे 2, यानी कि 6 और जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम बात करें ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल कितनी बार है तो 1 + 4 + 4, यानी कि 2 बार यहाँ पे ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल देखने को मिले हैं। प्लस 6 की अगर हम बात करें तो 15 त्रिभुज यहाँ पे आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। चलिए दूसरा तरीके की भी इसकी हम चर्चा कर लेते हैं। दूसरे तरीके की अगर हम बात करें तो यहाँ से 3, यहाँ से 3 और यहाँ से भी कितने 3, कितने हो गए 9 त्रिभुज ये हो गए। 9 के बाद अगर हम बात करें तो 1 1 1 कितने हो गए 9 3 12, 12 और 1 की बात करें तो 13, 13 के बाद अगर हम बात करें तो एक ये पूरा कंप्लीट हो गया 14, और एक पूरा ये बड़ी वाली आकृति कितनी हो गई यहाँ पे 15 त्रिभुज हमें बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो मल्टीपल अप्रोच की हमने चर्चा करी हुई है, बहुत अलग अलग तरीके से हमने आपको बताया कि क्वेश्चन को कैसे आप आसानी से बना सकते हैं। क्लियर। चलिए मूव ऑन करते हैं आप हम लोग अगले प्रश्न की ओर। अब तक अगर आप शुरू से जुड़े हुए हैं तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे आपको कुछ भी बताने की आवश्यकता है। यहाँ पे अगर बात करें त्रिभुजों की संख्या की तो कितने भागों में विभाजित है, 8 भागों में विभाजित है। number of triangles की बात करें तो कितने हो जाएंगे 16। देख करके बिल्कुल उड़ा देने वाला प्रश्न है विद इन सेकेंड्स, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो अगेन देखिए आकृति का निर्माण किस प्रकार से हो रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आकृति के निर्माण को अगर आपने समझ लिया तो आपको प्रश्न बनाने में ज्यादा कठिनाई नहीं होने वाली है।
अगर मैं बात करूं आकृति में तो इस प्रकार की आकृति आपको बनती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या की अगर हम बात करें तो 4 भागों में विभाजित है, तो त्रिभुजों की संख्या कितनी हो जाएगी, 8। अब हमने क्या किया, यहाँ पे इस प्रकार से एक लाइन खींची तो 3 अतिरिक्त त्रिभुज बन गए, कितने हो गए, 11। फिर लाइन खींची तो कितने, 3 अतिरिक्त त्रिभुज हो गए, कितने हो गए, 11 और 3 14। यहाँ पे इस प्रकार से लाइन खींची तो 3 अतिरिक्त त्रिभुज हो गए 17, और यहाँ पे लाइन खींची तो 3 अतिरिक्त त्रिभुज हो गए कितने, 20। और कुछ यहाँ पे आपको करने की आवश्यकता नहीं थी। कैसे गिन सकते थे, तो अगर हम बात करें बड़े वाले हिस्से में बनेंगे कितने, 8, 8 के बाद 3 यहाँ से मिल जाएंगे, 3 यहाँ से मिल जाएंगे, 3 यहाँ से मिल जाएंगे और 3 ही यहाँ से मिल जाएंगे, जो कि गिनती में अभी तक नहीं आए। क्यों इनको हम गिनने, क्योंकि जब हमने इसको विभाजित किया था तो हमने इन ट्रायंगल्स को कंसीडर किया था, 1 2 3 और 4, उसके बाद इनको मिला करके 5, ठीक है, फिर इधर वाला 6, फिर इधर वाला 7 और इधर वाला 8। तो ये आपको कहीं ना कहीं प्रैक्टिस से आएगा। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगेन करना क्या है आपको, आकृति के निर्माण पे ध्यान देना। आकृति के निर्माण पे अगर आप ध्यान देंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। बताइए कितने त्रिभुज बन रहे हैं, तो आप कहेंगे यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या हो जाएगी 8। अब हमने क्या किया, हमने कुछ नहीं किया, बस सिंपली यहाँ पे इस प्रकार से लाइन खींची तो आप कहेंगे 3 और त्रिभुज बढ़ गए, 8 3 हो गए 11। यहाँ से लाइन खींची तो कितने हो गए, 3 और त्रिभुज बढ़ गए, 11 3 हो गए 14। यहाँ से लाइन खींची तो 3 और त्रिभुज बढ़ गए, हो गए 17, और इसको मिला दिया तो 3 और त्रिभुज बढ़ गए, 17 और 3 20। इसके अलावा यहाँ पे आपको कोई भी अतिरिक्त त्रिभुज का निर्माण होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। आसानी से आप आंसर निकाल सकते हैं। ध्यान किस पे देना है, आकृति के निर्माण पे, उनके सेपरेशन पे, उनको हम सेपरेट करके और बाद में जिन आकृतियों को हमने सेपरेट किया उनको मर्ज करने पे किन अतिरिक्त त्रिभुजों का निर्माण हो रहा है उसकी भी हम यहाँ पे चर्चा करेंगे, ठीक है, उसके ऊपर भी हमें ध्यान देने की जरूरत है। अगेन यहाँ पे अगर मैं बात करूं त्रिभुजों और वर्गों की संख्या, ठीक है, तो अगर हम बात करें त्रिभुजों की संख्या भी प्रत्येक आपको ऑप्शन में अलग दी हुई है और वर्गों की संख्या भी प्रत्येक ऑप्शन में अलग दी हुई है। हालांकि जिस एग्जाम की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, एग्जाम में आपको दो अलग अलग प्रश्न देखने को मिले हैं, ठीक है। एग्जाम में ये दोनों अलग अलग दो प्रश्न थे, यहाँ पे एक ही में आपको देखने को मिल रहा है, एक ही प्रश्न में हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। तो कोई भी एक हम यहाँ पे निकाल लेंगे। अगर एक साथ हमसे पूछा गया है तो स्मार्ट तरीका क्या होता है इस प्रश्न को हल करने का कि कोई भी एक हम निकाल लेते, चाहे त्रिभुज या फिर वर्ग, जो भी हमें आसानी से यहाँ पे हम बना पाए या जिस पे भी हमारा बेहतर कमांड हो उसकी हम यहाँ पे चर्चा करते। तो अगर हम बात करें, पूछा हमसे गया है त्रिभुजों और वर्गों की संख्या, तो दोनों पे हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। अगर हम बात करें वर्गों की संख्या की तो हमें पता है number of rows and number of columns की हम बात करते हैं। तो सबसे पहले इस वाली आकृति की हम बात करेंगे, जो अभी आपको ब्लू कलर से हाईलाइटेड एरिया दिखाई दे रहा है, केवल इस एरिया की हम क्या करेंगे, बात करेंगे। तो हम क्या करते थे, सबसे बड़े नंबर ऑफ रो को सबसे बड़े नंबर ऑफ कॉलम के साथ मल्टीप्लाई करते थे, तो इस प्रकार से मिल जाएगा हमें 8 + 3, क्लियर। 11 हमें क्या मिल जाएंगे, यहाँ से वर्ग मिल जाएंगे, और एक वर्ग हमें ये देखने को मिल रहा है बड़ा वाला, तो कुल वर्गों की संख्या की अगर हम बात करें तो वर्गों की संख्या देखने को मिल रही है हमें 12, यानी कि हम option number A answer mark कर सकते थे। लेकिन हमें बात करनी है यहाँ पे ट्रायंगल्स की भी, ठीक है। अगर सेपरेट क्वेश्चंस होते तो हमें ट्रायंगल अलग से निकालने पड़ते। ट्रायंगल की अगर मैं बात करूं तो करना क्या था आपको, दो ट्रायंगल यहाँ से देखने को मिल रहे हैं, दो यहाँ से देखने को मिल रहे हैं, दो यहाँ से देखने को मिल रहे हैं और दो यहाँ से देखने को मिल रहे हैं। कितने हो गए? 8। 3 यहाँ से बनेंगे, 8 3 11, 3 यहाँ से बनेंगे, कितने हो गए? 11 3 14, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें तो इस एरिया में हमें पता है कितने भागों में विभाजित है, तो आप कहेंगे कि ये 4 भागों में विभाजित है, ये 4 भागों में विभाजित है। यहाँ से हो गए आपके 8, 8 6 14 और 8 अगर हम बात करें तो 22, 22 तो ये हो गए। इसके अलावा अगर मैं बात करूं जो आपको अतिरिक्त त्रिभुज यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, अच्छा हमने यहाँ पे वर्गों की संख्या कितनी निकाली है फिर से देख लेते हैं, इसको बना लेते हैं। चलिए आकृति को ही बना लेते हैं। मैंने कहा आकृति का निर्माण कैसे हो रहा है इस पे आपको क्या करना है, विशेष ध्यान देना है। तो हमें पता है यहाँ पे वर्गों की जो संख्या है वो निकल करके आ जाएगी कितनी, 11, और एक आपको ये बड़ा वाला वर्ग बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि वर्गों की संख्या होगी कितनी, 12। इसके अलावा यहाँ पे आपको कोई भी अतिरिक्त वर्ग का निर्माण होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। अब इसके अलावा अगर मैं बात करूं इस आकृति की, चलिए इस आकृति की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये लाइन आपकी पूरी की पूरी क्या हो रही है, टच हो रही है, ठीक है। तो चार भागों में तो ये बेसिकली आपको डिवाइड होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो चार भागों की अगर हम चर्चा करें तो यहाँ पे ये 8 हमें क्या देखने को मिल जाएंगे, number of triangles देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो आप इसको ऐसे देख सकते हैं, जो दो त्रिभुज आपको बचते हुए दिखाई दे रहे, तो इस हिस्से से मिल जाएंगे कितने, 3, इस हिस्से से मिल जाएंगे कितने, 3, इस हिस्से से मिल जाएंगे कितने, 3, और इस हिस्से से मिल जाएंगे कितने, 3। क्लियर। यानी कि अगर हम बात करें तो 8 प्लस 12 कितने हो गए, 20। अब इसके अलावा आपको यहाँ पे 1 2 3 और 4 क्या दिखाई दे रहे हैं, त्रिभुज दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपको दो त्रिभुज बचते हुए दिखाई दे रहे थे इस आकृति में, वो कौन से रह गए थे, तो वो ये वाले रह गए थे। यानी कि अगर मैं बात करूं तो इस हिस्से से मिलेंगे 3, इस हिस्से से मिलेंगे 3 और इस हिस्से से मिलेंगे कितने, 3, और इस हिस्से से मिलेंगे कितने, 3। यानी कि 12 ये हो गए। 8 मैंने बताया कि कैसे मिलेंगे आपको, स्क्वायर को हमने 4 भागों में बांटा तो 8 वहां से मिल जाएंगे, 12 8 20, प्लस आपको ये 4 और त्रिभुज देखने को मिलेंगे, यानी कि 24 और 12 यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करते हैं अगले प्रश्न की।
अगर मैं बात करूं तो काफी आसान सा क्वेश्चन है, मैंने आपको तरीका ही बताया है, इसके फॉर्मूले भी हैं। फॉर्मूले में क्या करना होता है आपको, ऑड नंबर ऑफ ट्रायंगल्स जो आपके बेस पे होंगे और इवन नंबर ऑफ ट्रायंगल्स जो आपके बेस पे होंगे उसके हिसाब से अलग अलग फॉर्मूला आपको रटना पड़ेगा। लेकिन मैं यहाँ पे बात करूँ तो आपको कोई भी फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं। करना क्या है, जितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स आपको यहाँ पे बेस पे देखने को मिल रहे हैं इस प्रकार से आपको लिख लेना है 1 2 3 4, एक के सामने में 1, 1 प्लस 2 करोगे 3, 3 प्लस 3 करोगे 6, 6 प्लस 4 करोगे कितना 10, सबको जोड़ लेना है, संख्या मिल जाएगी 20। लास्ट वाले को कंसीडर नहीं करना और अल्टरनेट कंसीडर करते चले जाना है, यानी कि 20 प्लस 7 की बात करें तो कितना हो जाएगा 27। क्लियर। चलिए एक और बार देखते हैं। यहाँ पे अगर बेस पे मान लेते हैं 5 त्रिभुज होते तो कैसे करते हैं हम, तो 1 1 2 3 4 5, एक के सामने में 1, 1 प्लस 2 करोगे तो 3, 3 प्लस 3 करोगे तो 6, 6 प्लस 4 करोगे तो 10, 10 प्लस 5 करोगे तो 15, सबको ऐड कर दोगे तो यहाँ मिल जाएगा कितना 35। फिर मैंने कहा लास्ट वाले को कंसीडर नहीं करना है और अल्टरनेट कंसीडर करते चले जाना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो 35 प्लस कितना जोड़ोगे आप यहाँ पे 13, तो आंसर की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा 48। तो इस प्रकार की आकृति पर बेस्ड जब भी आपको प्रश्न दिखाई दे तो मैंने बताया कि कैसे आसानी से यहाँ पे आप आंसर निकाल सकते हैं बिना किसी फॉर्मूले को रटे हुए। ठीक है, चलिए मूव ऑन करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगेन आपको नंबर ऑफ ट्रायंगल्स पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें आरआरसी यानी कि railway रिक्रूटमेंट सेल की अगर हम बात करें तो group d के एग्जाम में 2018 में पूछा गया प्रश्न है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें त्रिभुजों की संख्या की तो सबसे पहले वन फिगर वाले ट्रायंगल्स को गिन लेते हैं। वन फिगर वाले ट्रायंगल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10, 10 मिल गए हमें एक आकृति से बनने वाले त्रिभुज। क्लियर। अब इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो देखिए ध्यान दीजिए, एक ये वाला मिल जाएगा आपको 11, और इसी प्रकार यहां से भी एक ये मिल जाएगा आपको 12। ठीक है, 12 यहां तक क्लियर। 12 त्रिभुज यहां तक बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब इसके बाद अगर मैं बात करूं तो देखिए ध्यान दीजिएगा, इन दो आकृतियों को मिलाने से एक बन रहा है 13, फिर इन दो आकृतियों को मिलाने से एक बन रहा है कितने हो गए 14, और फिर इन दो आकृतियों को मिलाने से एक बन रहा है कितने हो गए 15। और इसी प्रकार तीन इधर भी बनेंगे, कौन कौन से, एक एक ये पूरा, और अगर हम बात करें तो एक ये वाला इधर से बना है तो ये आपका इधर से भी बनता हुआ दिखाई देगा, यानी कि इस वाली लाइन से ये वाला। ठीक है, तो अभी तक अगर हम बात करें त्रिभुजों की संख्या की तो 10 मिल गए थे आपको वन फिगर वाले ट्रायंगल, फिर एक ये मिल गया 11, एक ये मिल गया 12। 12 के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ से मिल गया हमें कितने, 6 त्रिभुज मिल गए, यानी कि 12 6 कितने हो गए 18। 18 के बाद अगर मैं बात करूं तो ये पूरा आपका हो जाएगा एक 19, और एक पूरा का पूरा अगर हम बात करें तो कंप्लीट वाला हो जाएगा कितना, 20। एग्जाम में बैठे होते तब तक आपको आंसर मार्क करके चले आना था, यानी कि 21 त्रिभुज आपको मार्क करके चले आना था, इसके अलावा कुछ भी करने की जरूरत नहीं। कितने हो गए 20, और एक आपका ये वाला बच गया तो कितने हो गए 21। ठीक है, तो त्रिभुजों की संख्या की अगर हम बात करें तो कितने हो गए 21। आसानी से यहाँ पे आप इसको गिन सकते थे। आपको क्या करना था, 1 फिगर और उसके बाद बाकी के त्रिभुजों को आपको गिन लेना था। कैसे गिनना था, तो एक फिगर वाले मिल गए 2 10, फिर उसके बाद आपको ये वाली आकृति यानी कि यहाँ से यहाँ तक वाली आकृति 2 मिल गए, कितने हो गए 12। 12 के बाद आपने क्या किया, यहाँ से आपने 6 त्रिभुज निकाले, 1 2 और ये 3 है, तो 3 ही दूसरे साइड से भी निकाल लिए, तो कितने हो गए 18। 18 के बाद अगर हम बात करें तो एक ये वाला ट्रायंगल 19, एक ये वाला ट्रायंगल 20 और एक सॉरी ये वाला, और एक पूरा बड़ा वाला ट्रायंगल कितने हो गए 21। तो आसानी से आप यहाँ पे आंसर कर सकते हैं। बात करेंगे अगले यदि मैं आकृति की बात करूँ तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे आपको कुछ भी बताने की जरूरत है। सिंपली यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो 4 भागों में विभाजित है, तो 8 त्रिभुज यहाँ से मिल जाएंगे, 1 2 3 4 और प्लस 1 2 3 4 त्रिभुज यहाँ से मिल जाएंगे, यानी कि त्रिभुजों की अगर हम संख्या की बात करें तो कितने हो जाएंगे 12। लेकिन यहाँ पे पूछा क्या है, पंचभुज। तो त्रिभुजों की संख्या अगर पूछा होता है तो हमें पता है कि कितने मिल रहे हैं 12। चतुर्भुजों की संख्या अगर हमसे पूछा होता तो हमें पता है कितने, 1 और 2 को मिलाए 3 और 1 और 2 को मिलाए 3 यानी कि 9, लेकिन और एक आपका ये अंदर वाला मिल जाता 10। लेकिन हम बात करें अगर पंचभुजों की संख्या की तो इस प्रकार के प्रश्न में थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। तो ध्यान दीजिए यहाँ पे प्रत्येक आपको क्या करना है, बिंदु को पकड़ना है। प्रत्येक बिंदु को पकड़िए और प्रत्येक बिंदु से देखिए कैसे आपको यहाँ पे पंचभुजों का निर्माण होता हुआ दिखाई दे रहा है। पहले अगर हम बिंदु की बात करें तो एक भुजा हो गई, 2 भुजा हो गई, 3 भुजा हो गई, 4 भुजा हो गई और ये 5 भुजा हो गई। तो पहला मिला आपको पंचभुज। दूसरे पंचभुज की अगर हम बात करें तो मैंने क्या कहा, एक बिंदु को पकड़ लेना है, तो ये हो गया आपका एक भुजा, ये हो गई 2 भुजा, ये हो गई आपकी 3 भुजा, ये हो गई आपकी 4 भुजा और ये हो गया आपका पांचवी भुजा। यानी कि एक बिंदु से आपको एक यहाँ पे पंचभुज बनता हुआ दिखाई देगा। तो देखिए प्रत्येक बिंदु की अगर हम बात करें, प्रत्येक बिंदु से यहाँ पे आपको एक पंचभुज का निर्माण होता हुआ दिखाई देगा इस प्रकार से। क्लियर। तो अलग अलग कलर से मैं यहाँ पे 4 यहाँ पे आपके जो पंचभुज बन रहे हैं उनका यहाँ पे मैं निर्माण कर रहा हूँ। आपको केवल क्या करना है, उनको कंसीडर करते हुए चलना है, या फिर मैं एक के बाद एक रिमूव करता हुआ चला हूँ, आपको 5 यहाँ पे 4 पंचभुज बनते हुए दिखाई देंगे। जैसे ही अगर मैं बात करूँ पहले पंचभुज की, देखिए तो ये हो गया आपका 1। क्लियर, इसको देख लिया आपने। अब मैं यहाँ पे कलर चेंज करता हूँ। दूसरे पंचभुज को देखिए, ये हो गया आपका 2। इसी प्रकार अगर मैं बात करूं तीसरे पंचभुज की तो ये हो जाएगा आपका 3। और इसी प्रकार अगर मैं बात करूं यहाँ पे चौथे पंचभुज की, यहाँ से बनाया अब यहाँ से बनाते हैं, तो ये हो गया आपका 4। क्लियर। तो यहाँ पे अगर हम बात करें पंचभुजों की संख्या की तो कितने हो जाएंगे 4। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो फटाफट से देखिए प्रश्न में पूछा क्या आपसे, तो यहाँ पे पूछा आपसे वर्गों की संख्या। वर्गों की संख्या की अगर हम बात करें तो सिंपली पहले कितने वर्ग, 4 वर्ग यहाँ मिल गए, 3 वर्ग ये मिल गए, 7 7 2 9 और 1 10, 10 वर्ग यहाँ पे हमें दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो देखिए 10 और 1 ये 11, 1 ये मिलाएंगे तो बन जाएगा कितना 12, 1 ये मिलाएंगे तो बन जाएगा कितना 13। 13 वर्गों का निर्माण होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। इसके अलावा जो एक वर्ग यहाँ पे बच जा रहा है जो अभी तक गिनती में नहीं आया है, तो एक वर्ग आपका ये बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इस प्रकार अगर हम वर्गों की संख्या की बात करें तो आंसर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यानी कि 14। फिर से देखिए 10 वर्ग ये हो गए, 10 वर्गों के बाद हमें पता है यहाँ पे 4 4 को मिलाकर के वर्गों का निर्माण होगा, तो ये हो गया 11, ये हो गया आपका 12, ये हो गया आपका 13 और अगर हम बात करें तो एक वर्ग जो गिनती में नहीं आया था वो ये वाला, यानी कि वर्गों की संख्या कितनी हो गई यहाँ पे 14। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न में मुझे कुछ भी बताने की आवश्यकता नहीं। 1:3 का कॉन्सेप्ट यहाँ पे 1: अगर हम बात करें 1 + 4 का कॉन्सेप्ट फॉलो होगा जब एक त्रिभुज के अंदर आपको दूसरा त्रिभुज इस प्रकार से बनता हुआ दिखाई देगा। तो एक त्रिभुज हो गया बड़ा वाला, उसके अंदर हमने जब एक त्रिभुज बनाया तो वो अपने साथ साथ क्या करेगा, 3 अतिरिक्त त्रिभुजों का निर्माण करेगा, यानी कि उसके आने से 4 त्रिभुज अतिरिक्त त्रिभुज यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। तो यानी कि अगर हम त्रिभुजों की संख्या की बात करें तो कितने बन रहे हैं यहाँ पे, 5 बन रहे हैं। बात कर लेते हैं फटाफट से अगले प्रश्न की। यहाँ पे त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो मैं चाहूंगा कि इस क्वेश्चन का आंसर पहले आप लोग करें और बताएं कि कितने लोगों का प्रश्न का उत्तर क्या आया है, सही आया। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे 3 मिल जाएंगे, यहाँ पे मिल जाएंगे 3, फिर 1 1 1 1, क्लियर। तो यहाँ पे हो गए 6 7 8 9 10। अब देखिए यहाँ पे 10 के बाद जो त्रिभुज बन रहे हैं उनकी अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका एक 11, ये हो जाएगा आपका एक 12, ये हो जाएगा एक आपका 13। क्लियर, 13 त्रिभुज ये हो गए। 13 के बाद अगर मैं बात करूं तो एक ये हो जाएगा आपका 14, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो एक ये हो जाएगा आपका 15, एक ये हो जाएगा आपका 16 और एक आपका ये पूरा कंप्लीट।
यानी कि यहाँ पे अगर मैं त्रिभुजों की संख्या की बात करूँ तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी। चलिए मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पे। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूँ तो आसानी से बता सकते हैं यहाँ पे नंबर ऑफ सर्कल्स कितने हैं, 6 हैं, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस यानी सरल रेखाओं की संख्या, सरल रेखाओं की संख्या के मैंने आपको बताया कि हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे वर्टिकल लाइंस, हॉरिजॉन्टल लाइंस और स्लैंटिंग लाइंस तीनों को सेपरेट सेपरेट गिन लेंगे। तो वर्टिकल लाइंस की अगर हम बात करें तो वर्टिकल लाइन आपको यहाँ पे एक भी देखने को नहीं मिल रही है। हॉरिजॉन्टल लाइंस की बात करें तो 1 2 3 4 5, 5 मिल गई आपको यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइंस। अब हम बात करेंगे स्लैंटिंग लाइंस की। स्लैंटिंग लाइंस की जब हम बात करते हैं तो 1 2 3 4 5, 5 यहाँ से मिल गई आपको स्लैंटिंग लाइंस। और इसी प्रकार से हम बात करें तो 1 2 3 4 और 5 यहाँ से मिल गई आपको स्लैंटिंग लाइंस। इस प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस की या सरल रेखाओं की संख्या की या सीधी रेखाओं की संख्या की जिनके माध्यम से इस आकृति का निर्माण किया जा सकता है, तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका 15। क्लियर। चलिए मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पर। अगेन अगर हम बात करें तो सीधी रेखाओं की बात करी जा रही, तो अगर हम बात करें यहाँ पे वर्टिकल लाइन की तो वर्टिकल लाइन हो गई एक, हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई एक, लाइनें कितनी हो गई दो। स्लैंटिंग लाइंस की बात करेंगे तो 1 2 3 4 5 6, यानी कि नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस की अगर हम बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर। बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे भी अगर हम बात करें तो पूछा क्या है, स्ट्रेट लाइंस यानी कि नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले वर्टिकल लाइंस की अगर हम बात करें तो 1 2 3 4 5, वर्टिकल लाइंस कितनी होगी 5, हॉरिजॉन्टल लाइंस 1 2 3 कितनी हो गई 3, 5 3 8। अब स्लैंटिंग लाइंस की अगर हम बात करें तो 1 2 3 यहाँ पे मिल गई और इसी प्रकार से 1 2 3 यहाँ पे मिल गई, यानी कि 9 5 14 यहाँ पे लाइनें आपको देखने को मिलेंगी इस आकृति को बनाने के लिए, जो कि हमें क्या है आवश्यक है। इस आकृति को बनाने के लिए 14 लाइनों की आवश्यकता है, जिनके माध्यम से न्यूनतम, यहाँ पे हम बात करें किसकी, न्यूनतम की बात करें, जब नंबर ऑफ स्ट्रेट लाइंस की बात करेगा तो यहाँ पे हम न्यूनतम रेखाओं की बात करेंगे जिनके माध्यम से दी गई आकृति का निर्माण किया जा सकता है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो पूछा है वर्गों की संख्या बताइए, करना क्या है, 1 2 3 4 सबका सम करेंगे तो कितना आ जाएगा, सॉरी वर्गों की संख्या पूछा है। रेक्टेंगल्स की अगर हम बात करते हैं तो रेक्टेंगल्स की संख्या मिल जाती है कितनी, 100। वर्गों की अगर हम बात करें तो 1 2 3 4, तो 4 का स्क्वायर करोगे 16, 3 का स्क्वायर करोगे कितना 9। क्या करना होता है, जब number of rows and number of columns क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, तो हमें क्या करना होता है, इस प्रकार से बड़े नंबर से स्टार्ट करके अप टू 1 तक जाना होता है, सबका क्या कर देना होता है, स्क्वायर कर देना होता है। इस प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे 16 9 25 4 29 और 1 30, यानी कि वर्गों की संख्या कितनी मिल जाएगी 30। अगर आप हमारे साथ नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते आ रहे हैं तो इस प्रकार के फिगर्स में आपको कितने वर्ग हैं ये ऑलरेडी क्या हो चुका होगा, रट चुका होगा, कंठस्थ हो चुका होगा। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो ये भी आपको आकृति थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड देखने को देखने में लग सकती है, ठीक है। लेकिन बिलीव करिए आप अगर इसको सेपरेट सेपरेट पार्ट्स में क्या कर पाते हैं, डिवाइड कर पाते हैं, तो आपके लिए नंबर ऑफ ट्रायंगल्स निकालना काफी आसान हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इस हिस्से से मिल जाएंगे हमें कितने त्रिभुज, 3। इस हिस्से से मिल जाएंगे हमें कितने त्रिभुज, 3। 3 3 कितने हो गए, 6। और इस हिस्से से मिल जाएंगे हमें कितने त्रिभुज, 3 त्रिभुज, यानी कितने हो गए, 9। 9 के बाद अगर हम बात करें तो 3 मिल जाएंगे इस हिस्से से 12, 3 मिल जाएंगे इस हिस्से से कितने हो गए, 13। एक त्रिभुज ये हो गया 14, एक त्रिभुज ये हो गया 15, एक त्रिभुज ये हो गया 16 और एक त्रिभुज ये हो गया 17। क्लियर, 17 त्रिभुज आपको यहाँ पे बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो इन दोनों को मिला करके एक त्रिभुज ये 18, एक त्रिभुज ये आपको देखने को मिल रहा है, कितने हो गए, 19। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे त्रिभुजों की कुल संख्या की, तो यहाँ पे मिल गए थे आपको 9, 9 3 12, 12 3 15, 15 के बाद एक ये मिल गया 16, एक ये मिल गया 17, एक ये मिल गया 18, एक ये मिल गया 19। सॉरी यहाँ पे मेरी काउंटिंग में मिस्टेक है, 19 और 2 21 यहाँ पे त्रिभुज बनना है। देखो 3 यहाँ से मिल गया 1 2, 3 यहाँ से मिल गया 1 2 और 3 यहाँ से मिल गया 1 और 2, यानी कि कितने हो गए 9। 9 के बाद 3 यहाँ से मिल गया 12, 3 यहाँ से मिल गया 15, 15 के बाद अगर हम बात करें तो एक ये, एक ये 16, एक ये 9 3 12, 12 3 15, 15 और 4 की अगर हम बात करें तो 19, 19 के बाद अगर हम बात करें तो ये वाला एक 20 और ये वाला एक 21। क्लियर, त्रिभुजों की कुल संख्या कितनी है, 21। आंसर क्या हो जाएगा, option number C. Move on करते हैं अगले प्रश्न की ओर। वर्गों की संख्या, वर्गों की संख्या की अगर हम बात करें तो जब एक स्क्वायर के अंदर मैंने आपको बताया है कि हम क्या करते हैं, इस प्रकार से स्क्वायर का निर्माण करते हैं, तो ये अपने साथ साथ 4 अतिरिक्त स्क्वायर्स का निर्माण करता है। तो अगर हम इन 4 छोटे स्क्वायर्स को हटा दें और डायरेक्टली देखें तो हमें पता है यहाँ पे ये 4:4 का एक स्क्वायर हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है, इस प्रकार से 1 2 3 और 1 2 3। और 4:4 के स्क्वायर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे number of rows and columns equal है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि 4 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर प्लस 2 का स्क्वायर प्लस 1 का स्क्वायर, इस प्रकार हमें नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने मिल जाएंगे, 30। और जब हम क्या कर रहे हैं, इस प्रकार से एक स्क्वायर का निर्माण कर रहे हैं तो अपने साथ क्या करता है, 4 अतिरिक्त स्क्वायर्स का निर्माण करता है, यानी कि 30 के बाद अगर हम बात करें तो 5 यहाँ से मिल जाएंगे 35, 5 यहाँ से मिल जाएंगे 40, 5 यहाँ से मिल जाएंगे 45 और 5 यहाँ से मिल जाएंगे 50। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए मूव ऑन करते हैं अगले प्रश्न पर। अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स की बात करी जा रही है। नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स के लिए क्या करना होता है, सबको जोड़ देना होता है। तो यहाँ पे मिल जाएंगे 6, यहाँ पे 1 2 3, यानी कि number of rows and number of columns की अगर हम बात करें इक्वल है या इक्वल नहीं भी है तो आपको क्या करना है, इस प्रकार से जोड़ देना है। यहाँ पे मिल जा रहा है हमें 6 और इनका आपस में कर देना है मल्टीप्लाई। आंसर की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा 36, क्योंकि इस प्रकार की स्लैंटिंग लाइन से यहाँ पे किसी भी अतिरिक्त रेक्टेंगल का निर्माण होता हुआ हमें दिखाई नहीं दे रहा है। चलिए काफी आसान सा क्वेश्चन है, आपको क्या करना है, 1 + 2 + 3 सबको ऐड कर देना है, 6 यहाँ पे नंबर ऑफ रेक्टेंगल्स बनते हुए दिखाई देंगे। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन आयतों की संख्या की बात करी जा रही तो 1 2 3 4 सबका सम करेंगे तो मिल जाएगा 10, और यहाँ पे अगर हम बात करें तो 1 2 3 4 सबका सम करेंगे तो मिल जाएगा कितना, 6। यानी कि नंबर ऑफ अगर हम बात करें यहाँ पे रेक्टेंगल्स की तो आंसर क्या हो जाएगा 60, जो कि आप आसानी से यहाँ पे निकाल सकते थे। अगले प्रश्न की यदि मैं बात करूं, रिसेंट में अभी एग्जाम हुआ है, ये प्रश्न आपको देखने को मिला, इस प्रश्न को मैंने डिस्कस भी किया है। यहाँ पे अगर हम बात करें नंबर ऑफ ट्रायंगल्स की तो आपको कोई भी विकल्प यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है जितने यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायंगल्स आपके बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। आकृति के निर्माण को अगर आपने सीख लिया, आकृति के निर्माण पे अगर आपने ध्यान दे दिया तो आपको प्रश्न बनाने में कोई भी कठिनाई नहीं होने वाली है। इस आकृति में अगर मैं आपसे पूछूं कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स है तो आप कहेंगे यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं कितने, 8। इसी प्रकार से जब यहाँ पे हम इस प्रकार की एक आकृति का निर्माण करते हैं तो इस आकृति में यदि मैं यहाँ पे आपसे पूछूं कि नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने हैं तो आप कहेंगे 8 ही ट्रायंगल यहाँ पे भी हमें देखने को मिलेंगे छोटी वाली आकृति में। लेकिन 8 के साथ साथ 3 अतिरिक्त त्रिभुजों का निर्माण यहाँ भी आपको होता हुआ दिखाई देगा। इस प्रकार की आकृतियों को पहले भी हम डिस्कस करते हुए आ रहे हैं आज ही के सेशन में। क्लियर। तो 16 के बाद अगर हम बात करें तो 3 ये हो गए 19 और 1 त्रिभुज ये हो गया, 1 त्रिभुज ये हो गया, 19 और 2 की अगर हम बात करें तो 21, जो कि आपको किसी भी विकल्प में देखने को नहीं मिला है और विकल्प भी आपको एज it is जो एग्जाम में दिए गए थे वही आपको देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, 21। क्लियर। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे 21 number of triangles. Clear. तो अगर हम बात करें आज के सेशन की तो आज के सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन था और I hope कि आपने सेशन को एंजॉय किया होगा, काफी कुछ आपने यहाँ पे सीखा होगा। तो आपको केवल और केवल हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि सबसे इंटरेस्टिंग बात आपको यहाँ पे क्या जानने को मिली और आपके पूछे गए प्रश्नों में से कितने प्रश्नों के उत्तर सही आए। तो इसी प्रकार के बहुत सारे अमेजिंग और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स और क्वेश्चन के साथ हम लोग आपके साथ आगे भी जुड़ेंगे। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। Thank you.